कैसे हैं आप सब आज बनाने चाहा रहें बहुत प्यारा और खुशुरा सा डिसाइन का डोर मेट देखे यहां पर हमने जिसके लिए दो प्रकार की उल ले रखी है आप चाहे तो साड़ी चुन्नी से भी बना सकते हैं अगर आपके पास उल लेए तो आप साड़ी चुन्नी स स्पाइब करणा है अगर साड़ी से बनाना है आपको आपको निकालने होंगे एक इंचेष की पट्टी कट करनी होंगी ठीके अगर उल से बना रहे हैं टोर मेट बनाएंगे तो ओल से डोर मेट बनाने के लिए आपको इसमें उलको जो है डबल फोल्ड करना होगा क्योंकि मैं ये थालपोस के लिए बना रहे हूं आप सेम डिजाइन अगर डोर मेट के लिए बनाएंगी तो आपको डबल फोल्ड करना होगा ठीक है तो देखे इस तरीके से हमने यहाँ पे सिंगल डो ये जो धागा है हम तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं आप इस डिसाइन को बनाने के लिए 40 फंदों का इस्तमाल कर सकते हैं आप चाहे तो 35 फंदे डाल सकते हैं तो देखे जिसके लिए इस डिसाइन को बनाने के लिए हमने इस तरीके से पहले से ही एक कली बनाके रखी हुई है ताकि आप को अच्छे से समझ में आ सके देखिए हमने यहां पर फंदे डाल रखें ठीक है यहां पर हमने फंदे डाल रखें इस तरीके से जैसे यहां पर है सेम प्रोसेस में हमने यहां पर फंदे डाले हुए है ठीक है तो आप जैसे 50 फंदे का ले रहे हैं तो आप यहां पर फंदे वे उपर की साइड जाएंगे और यहां पर हर फंदा नीचे की सरफ एक एक बढ़ता जाएगा लास्ट में जहां पर हमारा लास्ट हो जाता है वहीं से देखे एक एक फंदा हम ब्लैक का उपर की साइड जाएंगे और यहां से जितने फंदे हम यहां पर एक एक करके बढ़ा जैसे हमने यहाँ पे आप समझ लिजे आपने फंदे डालने हैं और स्टार्टिंग में आपको फर्स्ट रो से इस तरीके से करना है देखिए यहाँ पे आपको एक कलर का जो यहाँ पे आप धागा लगाएंगे उससे जैसे हमने ब्लैक लगाया तो ब्लैक से एक फंदा बना चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, ठीके, यहाँ पे हमने 15 फंदे अपने टोटल बुन लिये, आपके अगर 50 हैं तो आप यहाँ पे देखे, 50 फंदे इस तरीके से बुनने, अब एक फंदा यहाँ पे छोड़ देना, लास्ट वाला, और यहीं से पलट लेना है, ठीके, आप उपर की साइड यहाँ पे जाएंगे, एक, यहाँ पे हम कंप्लीट रो बनाएंगे, जो जिस कलर से है, आप देखे, यहाँ से हमने कंप्लीट फंदे बुन लिये, रेट के, और यहाँ पे जो एक ब्लैक है, उसे इस पलट लेंगे, इस तरीके से, यहाँ से हम एक फंदा इस तरीके से गोल्ड राउंड करेंगे, एक फंदा बढ़ाएंगे, ठीके, इस तरीके से बढ़ाना फंदा बहुत ही आसान हो जाता है, अगर आप इस तरीके से बढ़ाएंगे, तो बहुत अच्छे से आसानी से बढ तो देखें यहां पर हम कलर को एड़ करेंगे क्योंकि रेड कलर हमारा यहां पर खतम हो गया तो देखें आप यहां पर देखें जो रेड है उसे हम फिर से रेड को बुनेंगे रेड से इस तरीके से नीचे की साइड जाएंगे देखें यहां पर और एक फंदा यहां पर हम प्रेड का छोड़ेंगे और यहीं से पलट लेंगे इस तरीके से इस डिसाइन को बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही सिंपल प्रोसेस वे बनी हुई खुबसूरा सी डिसाइन है आप देखें इस तरीके से यहां पर सभी बन्दों को हम बुनेंगे ठीक है अब देखें यहां से सभी बन्दों को हमने रेड के बुन लिया पलट देंगे इस तरीके से ब्लैक को हम ब्लैक से बुनेंगे ठीक है सीधी साइड से किनारे का फंदा पलट लेना है अब यहां से एक बार गोल्ड राउंड करेंगे तीन फंदें हमारे हो गए यहां पे चार पांच ठीक है अब यहां से पलट देंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आपके जितने विजे से आप बड़ा बनाना चाहते है न तो आप बड़ा भी बनाएंगे तो सेम इसी तरीके से आपको बनाते जाना है और यहां पे एक फंदा छोड़ देना है पलट लेना है ठीक है आप उपर के साइड देखे इस तरीके से सीधी रो में हमें कुछ भी नहीं करना होता जो जैसे होता है न सेम प्रोसेस में हमें बनाना होता है तो देखे इस तरीके से बनाएंगे अब देखें यहां से देखें सीधी साइड से फलटतेंगे और यह क्रोस कराते वे आगे की साइड लेंगे यहां से red को हम red से भुनेंगे इस तरीके से और black को black से ठीके देखें यहाँ पर अपलड़ देंगे फिर से एक फंदा black का gold round करते वे देखें यहाँ पर इस तरीके से simple process में gold round करेंगे एक फंदा बढ़ाएंगे ठीके, दो तीन चार पांच तो अगर आप new है तो please like, share, subscribe जरूर कीजेगा और वेल आइकन को प्रेस कीजेगा ताकि आने वाली सभी वीडियो का notification सबसे पहले आपको मिल सके ठीके, तो अगर आप हमाई साथ जूड़ना चाहते तो all पे क्लिक करके रखें और ताकि आपको सभी वीडियो का notification आपके पास सबसे पहले जा सके और आप डेली एक वीडियो देख सके ठीके, तो डेली देखने के लिए इस तरीके से अगर आप हमाई साथ जूड़ना चाहते हैं तो जूड़ सकते हैं तो देखें अब यहाँ से और कोई design में अगर आपको आप देखें यहाँ से इस तरीके से सभी फंदों को बुनेंगे आप देखें इस तरीके से हमने यहाँ पे यह देखें यहाँ पे जो हमने एक एक फंदे करके यहाँ पे एक एक फंदे उपर की side छोड़ते गए हैं और यहां से एक एक फंदा नीचे की साइड हम red कलर में black कलर का बढ़ाते गए और यहां से एक एक फंदा उपर की साइड बढ़ते गए ठीके आपकी अगर यहां पर 50 फंदे हैं तो आपके 50 फंदे का पांट बनके ready होगा ठीके तो आप देखें यहां पर जितने फंदे हमने यहां पर 50 है तो यहां पर 25 फंदे बढ़ेंगे ठीक है तो अब यहां पर इस तरीके से 2 का एक करेंगे अब हमें यहां से देखी, यहां से हमें नीचे की साइट पे जाना है, ठीके? तो जिसके लिए हम यहां पे दो का एक करेंगे, और देखें यहां से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, ठीके? अब यहां पे हम ब्लैक कलर को अभी तक हम रेट के छोड़ रहेते हैं, अब यहां पे हम ब्लैक का छोड़ेंगे और यहीं से पलट देंगे, ठीके? अब देखें यहां से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, और चोड़ा, ठीके? अब यहां पे फिर से हम पलट देंगे, दो का एक करेंगे, देखें इस प्रकार से, ऐसे दो का एक करना है, और यहां पे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, और बारा, ठीके? अब यह एक फंदा, फिर से हम ब्लैक का छोड़तेंगे, यहां से पलट देंगे, उपर की साइड देखें, इस तरीके से, अब इसी तरीके से हम उपर की साइड जाएंगे, और यहां से एक एक फंदा छोड़ते जाएंगे, और उपर की साइड से एक एक फंदा बंद करते जाएंगे देखिए याँ पर तो इस तरीके से कर लेते हैं पिर दिखाते हैं आप देखें इस तरीके से हमने यहाँ पे सेकेंड कली बना के भी रेडि कल यह देखिए इस प्रकार से यह कली हमारी एक हो गई और एक यह हो गई इसी प्रकार से हम बार-बार कलिया बनाते जाएंगे और हमारा डोर मेट बनके रेडी हो जाएगा ठीक है वीडियो पसंद आई हो तो लाइक से और सस्क्राइब जिरूर कीजेगा